significant figures second lesson का जो नेट्स पाराट है थोड़ा सा सब्सक्राइब उसमेजर्मेंट मैं कुछ दिस्स प्रटी सर्टेन जिसके बारे में बिल्कु रोठी कि करेक्ट हम एक तो वह सारे इसर्टेंड डिजिट और एक उन्सेर्टेंड डिजिट इन पो अगर हम काउंट कर लें तो यह उस measurement की क्या कर लेंगे significant figure जैसे एक example लो कि मानलिया हमारे पास एक thread है और हमें कागे इसके length measure करो meter scale के help से हम इसके length measure कर रहा है और इसका जो यह last land है यह तो पहले आदम तो 0 पे ले लिया आपने यह तो 0 पे ले लिया और जो last land है वो 4.6 और 4.7 के बीच में आ रहा है तब मुश्किल क्या कि मिट्रे scale में जैसे यह दिख रहा है 4.6 और 4.7 यह 4.1234567 है इनके बीच में further है यहां पर कोई भी marking नहीं है समझ रहे हो तो जैसे यह आपका जो 3.6 और 4.7 के बीच में आ रहा है अब इससे 4.6 लिखेंगे तो गलत होगा 4.7 लिखेंगे तो गलत होगा क्योंकि इससे थोड़ा ज्यादा इससे थोड़ा कम है तो एक बच्चा उसे से लिख देता 4.62 दूसरा कहता 4.64 तीसरा कहता 4.67 यह जो डिफ्रेंस हारा 247 इसलिए हारा क्योंकि इनके बीच में मार्किंग नहीं है समझ रहे हैं जो मेटर स्केल होता आपका वो इस तरह से होता जीरो के बाद दस डिविजन होते हैं फिर एक आता है फिर 1.1, 1.2, 1.3, 1.4 तो जैसे 1.3, 1.4 के बीच में दुबारे से मार्किंग नहीं है डिविजन नहीं है तो यह जो लिख रहे हैं बच्चे यह सारे पता नहीं ठीक है या नहीं हां लेकिन सब में 4.6 तो करेक्ट है इसका मतलब इन तेनों मेंजरमेंडर्मेंड में 4.6 होगी कौन सी सेटेंडिर्स और जो ट hardened है या 4 होगी यह 7 और कि स्यर्टेंड दिजिट तो 2 को होगी यह कोगी अंसाटें इन तीनों को काउंट गड़ो यह 3 हो जाएंगी सिग्निफिकेंट तो यानिकि इस मेंजरमेंडमेंड में 3 सिग significant figure आप significant figure की importance क्या है जितनी ज्यादा significant figure होंगे किसी measurement में है ना वो उतना ही ज्यादा accurate होगी यानि कि more number of significant figure है ना in a measurement means measurement is more accurate ठीक है ना यानि अगर मालिया आपने का सब्सक्राइब यह दो significant है यह तीन हो गए तो तीन वाला ज्यादा accurate होगा जबकि देखो value कर आप सोचोगे विल्कुल बराबर है लेकिन इन fact यह ज्यादा accurate उसके respect हो ठीक है यहां से एक चीज़ और बता हूँ मैं कि किसी measurement को जैसे तुमने 4.6 लिखा तो 4.60 अपने मंद से लिख लो एसा नहीं आप एक टर्मोर चीखाते हैं लीस काउंट को क्या बोलते हैं कि किसी भी मेजर मेजरिंग डिवाइस का होता इडिसा मिनिमम मेजरमेंट डाट केंवी टेकन बाई डिवाइस एकुरेटली ठीक है ना कोई भी मेजरमेंट जो सब से कम उससे ले सकते हैं बैकुरेटली उसको काम नाम देंगे उसका लिसकाउंट जैसे लिसकाउंट ऑप मेजर सकेल हैं यह नोड़ मेजर मेंट यह आएगा यह 0 के बाद एक डिवीजन है इस से छोटा बीच में है यह नहीं कोई और तो सबसे च्छोटे डिवीजन यह एक इसकी वैलिए 0.1 cm या 1 mm अब इसको find करना भी सिखा देता हूं कि जैसे यहां तो तुम्हें मालुम था हो सकता किसी और cases में तुम्हें वन डिविजन की वैलिव मालुम ना हो तो तुम पता क्या अगर हो कि तुम यह निकालो किसी भी device में 10 डिविजन की वैलिव कितनी है जै जैसी जैसी अमिटर है इसमें जीरो के बाद 10 डिविजन है फिर पांच एंपर लिखा और मुझे कहा गया इसका लीस काउंट बताओ तो मैं कहूंगा टैन डिविजन की वैलिव जो होई है ना वह होगी पांच एंपियर और वन डिविजन की वैलिव जिरो पाइंट फाइ नहीं कि आपने कहा दिए जीरो पाइंट फाइव तो इसका भी जीरो पाइंट फाइव होगा यह डिपेंड करेगा कि इसके ट्रेंट डिविजन में कितनी वैलिव आ रही है अग्रीड अब एक चीज़ और बताओ मैं आपको कि कोई भी मेजर्मेंट है जैसे मीटर स्केल ह है उसका कोई बच्चा किसी भी मेजर्मेंट को लेता इसे और लिखता 1.34 तो यह मेजर्मेंट गलत हो जाएगी क्योंकि आपको जो मीटर स्केल है ना उसका लीस काउंट डेसिमल के वन प्लेस पर है तो आप उससे वन प्लेस तक ही मेजर कर सकते हैं सेकंड प्लेस कभी भी मीटर स्केल से आएगा ही नहीं इसलिए मीटर स्केल की रिडिंग को कभी भी हम जैसे सिंपल 1.3 है तो 1.30 लिखी नहीं सकते क्योंकि बचो डेसिमल के बाद जितने तुम 0 लगा रहे हो इसका मतलब यह होता कि आप उस डिवाइस से उतने प्लेस तक मेजर कर पाओगे इसल सुरूगे जो इसका लीस काउंट थोड़ा जादा है तो उसमें यह लिख देंगे तो करेक्ट है इसलिए ना यह जो हम लिखते हैं अगर हम सोचे हैं कि माल यह कोई नंबर है कोई नंबर है 12.1 कोई नंबर है 12.10 12.100 तो जब मैं कैलकुलेट करूंगा तो तीनों यह लिखा आपने नहीं यह डिवाइस रहा होगा जो डैसिमल के एक प्लेस तक मेजर करता होगा यह कोई दूसरा डिवाइस होगा जो दो प्लेस तक मेजर करता होगा और यह तीसरा डिवाइस होगा जो तीन प्लेस तक मेजर करता होगा तो मेजरमेंट के अगर हम पाइंट अ इसमें 0 इदर है ये बिना 0 की जो वह होगी सब सिक्निफिकेंट होंगी तो जैसे इसमें 1,2,3,4 एंच 4 सिक्निफिकेंट, 1,2,3,4 एंच 4 सिक्निफिकेंट, फिर बात आते हैं 0 की, कि all 0s between non-0 deserts, अगर non-0 के बीच में 0 आ रहे हैं, जैसे जिरो आ रही है, ये 3 और 7 के बीच में आ रही है, तो ये count होगा, 1,2,3,4,5, जैसे ये 2 0 आ रही है, ये 4 और 2 के बीच में आ रही है, ये 0,2,7 की count होंगी सब, ये 6 आ जाएगी, अब जैसे ये system है, ये 0 की अलग हो ग इसको समझने की बात है देखो जैसे यह है 65400 पॉइंट जीरो ना भी लगा है पॉइंट लगाते हैं अब आप देखो यह तो दोनों जीरो है यह नोन जीरो के तो राइट पर है और डैसिमल के लेफ्ट पर है तो अगर कभी ऐसा हुआ तो यह 0 काउंट होंगे 12345 और अगर य डैसिमल है तो डैसिमल के बाचे नंबर डिखा यह ने लिखा है यह सिगनिफिकेंट होगा ठीक है थार्ट रूल यह हुगा फोर्ट रूल क्या होगा है फोर्ट रूल यह होगा देखो अल जरोस यह ला nó to the right of nonzero यह right है r i g h t अल जरोस to the right of nonzero बद तो the left of understood decimal r significant जेख है इस it is a measurement otherwise they are not significant जैसे ये है 65400 समझे ना point zero इसको तो six बताया था मैंने अब जैसे simple है 65400 इसमें decimal लगावा नहीं है तो जब लगा नहीं होता तो understood है कि हम इसे यहां मानते हैं तो वो कहते हैं जीरो को count नहीं करें फिर हम एक दो तीन लेकिन अगर यह नमबर ऐसे लिखा हो और इसका अगर केजी लिखते हैं यह लिखा केजी इसका मतला यह measurement है तो इस तरह की जो जीरो होंगी अगर वो measurement में आ रही है क्या लिखा मैंने यह लिखा कि decimals are significant if it is a measurement अगर वो measurement है तब तो significant otherwise not significant है तो यह जब measurement नहीं था तो यह दोनों 0 छूट गी थी 3 significant थे और जब यह measurement हुआ तो यह 5 हो गई इस जीसे 230 meter है इसमें 0 हो हो है ना count करना चाहिए नहीं करना चाहिए क्योंकि measurement है m meter लिखा तो 3 आ जाएंगे ठीक है फिर यह देखो ध्यान से जो decimal में right side पे 0 होती है जैसे 2.302600 यह दोनों count होगी और इसमें 7 significant होगी बट अगर इस तरह से 0.0 यानि अगर आपका number non zero से start होता तब तो वो zero count हो रही है लेकिन zero से start हो रहा तो just after decimal जो zero होगी उसे count नहीं करेंगे 1,2,3,4 यह count होगी decimal के तुरंद वाली बात वाली count नहीं होगी अगर यह जीरो है अगर यहाँ पर non zero है और यहाँ में zero लगा दू तो यह count हो जाएगी समझे ना इसी तरह से अगर 10 की power में आ रही कोई number तो 10 की power को significant count नहीं करते 1,2 यह दो significant होगी और last point कि अगर हमाँ लिए यूनिट्स का system बदलते हैं जैसे centimeter में 23 दो significant है इसको meter में लिखेंगे 0.23 meter होगा तो फिर भी 2 होगी kilometer में लिखेंगे 0.00023 होगा तो भी 2 होगी यानि कि अगर हम units में change ला रहे हैं तो significant में कोई change नहीं हो